जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 12 मई और 13 मई 2023 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो चलिए पहले इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र की बात कर लेते हैं। अभी जो 12 मई का दिन है, शुक्रवार का दिन है। कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि सुबह 9 बजे तक, उसके बाद अष्टमी तिथि लग जाएगी। श्रवण नक्षत्र रहेगा, ये एक बहुत अच्छा नक्षत्र है। इसके भगवान विष्णु स्वामी होते हैं और ये अधिकांश शुभ कार्यों के लिए बहुत ही श्रेष्ठ माना जाता है। उसके बाद जो घनिष्ठ नक्षत्र लगेगा वो भी श्रेष्ठ है। शुक्ल नाम का योग है जिसके स्वामी है माँ पार्वती, बहुत अच्छा योग है। चंद्रमा है मकर राशि में, सूर्य है मेष राशि कृतिका नक्षत्र में। अब इस दिन रवि योग भी बनेगा और सर्वार्थ सिद्धि योग भी बनेगा। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। अब 13 मई शनिवार का दिन है, बड़ा शनिवार है, ज्येष्ठ मास का शनिवार और मंगलवार दोनों में अहम होते हैं। कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि सुबह छह पचास तक, उसके बाद नवमी तिथि लग जाएगी। घनिष्ठ नक्षत्र सुबह साढ़े ग्यारह बजे तक, उसके बाद शतभिषा नक्षत्र, दोनों ही अच्छे हैं। ब्रह्म नाम का योग बनेगा और चंद्रमा आ चुके हैं कुंभ राशि में शनि के साथ। सूर्य मेष राशि कृतिका नक्षत्र में। अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। चलिए अब इसी के आधार पर जानेंगे ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। पहले मैं बात करूंगी 12 मई के बारे में। 12 मई का दिन आपके लिए कैसा है? तो देखिए, ये जो दिन है किसी ऊंचे और खास इंसान से मिलने का दिन है, तो घबराना नहीं है। किसी भी व्यक्ति से आप जब मिलते हैं हमेशा फुल कॉन्फिडेंट होकर मिले। अपने आप को बिल्कुल भी, अपना जो कॉन्फिडेंट है ना, आपका जो कॉन्फिडेंस है उसको लो बिल्कुल ना करें। जब आप पूरे पॉजिटिविटी के साथ मिलते हैं तो आपका जो इम्प्रेशन है वो बहुत अच्छा पड़ता है। आज का दिन जितना काम धंधे के लिए पैसा होता है उतना ही आपकी सेहत के लिए भी बहुत ज़रूरी और बहुत अच्छा दिन रहेगा, यानी स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहने वाला है। आज आपके हाथ में पैसा तो आएगा लेकिन शायद टिकेगा नहीं, खर्चा हो सकता है। लेकिन आप धन संचय करने के बारे में सोच विचार बहुत करेंगे, किस तरह से धन बचा सकते हैं, किस तरह से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ऐसी चीज़ों पर ध्यान देंगे। अपने दोस्तों के साथ, परिवार के लोगों के साथ बेहद अच्छे आत्मविश्वास के साथ रहेंगे और रोमांच का फील कर पाएंगे।
रोमांच कर, प्रेम जीवन में ठीक ठाक दिन रहने वाला है। आज का दिन अपने दिमाग के दरवाजे खुले रखें, क्योंकि कई उम्दा मौके आज के दिन आपको मिल सकते हैं और ये मौके किसी भी क्षेत्र में मिल सकते हैं। तो बस अपने दिमाग के दरवाजे खुले रखना है। प्रेम जीवन के मामले में आज का दिन ठीक ठाक है, लेकिन पारिवारिक स्थितियां बहुत जबरदस्त हैं। वैवाहिक जीवन भी आपके लिए ठीक ठाक कहा जा सकता है और व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए आज का दिन मैं कह सकती हूँ बहुत ही ज़्यादा उत्तम बना हुआ है। आज अगर आप कोई बड़ी डील लेना चाहते हैं, किसी से पार्टनरशिप करना चाह रहे हैं, तो आपको काफ़ी ज़्यादा सोच विचार करना होगा और तब आपको आगे बढ़ना होगा, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा सोच समझ कर आप आगे नहीं बढ़ेंगे तो फिर बाद में परेशानी हो सकती है। अगर आप एक स्टूडेंट हैं, इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन लेना चाह रहे हैं, तो उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। आज आपको अपनी की गई मेहनत का शुभ फल प्राप्त हो सकता है और जिससे आपको अपने जीवन में हर क्षेत्र में कामयाबी भी मिलेगी। माँ लक्ष्मी का भी आज आपको आशीर्वाद चढ़ेगा, आशीर्वाद मिलेगा, तो माँ लक्ष्मी को लाल पुष्प जरूर चढ़ाएं। दूसरों से आपको मदद भी प्राप्त होगी और आज अपनी किसी फ्रेंड की तरफ आप आकर्षित भी हो सकते हैं, तो ऐसी भी स्थितियां बनती दिखाई दे रही हैं। व्यक्तिगत स्थिति की बात करें तो आपका जो दृष्टिकोण है वो काफ़ी अच्छा रहेगा, जो आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव लेकर आएगा। आज सुबह साढ़े ग्यारह बजे से और दोपहर दो बजे तक का बीच का समय जो है आपके लिए अच्छा दिखाई दे रहा है। आज कोई मज़ेदार यात्रा कर सकते हैं। ये यात्रा परिवार की यात्रा भी हो सकती है और व्यापार के लिए भी यात्रा हो सकती है। आप, आपको आकर्षण और बुद्धि का उपहार मिलेगा और इस समय इसका लाभ भी उठा पाएंगे। किसी बुजुर्ग की सलाह आपके बहुत काम आ सकती है। अगर कोई आपको किसी तरह की सलाह देता है तो उसकी बातों को ध्यान से सुने। आज का दिन उनके लिए भी बहुत सुनहरा दिन है जो रक्षा सेवा में जाना चाहते हैं, तो उनके लिए मैं गोल्डन टाइम आज कह सकती हूँ, क्योंकि आज के दिन आप भविष्य को बनाने के लिए, अपने भविष्य को सिक्योर करने के लिए कदम उठा रहे हैं तो अच्छा है। तो मन में विश्वास है तो इसी विश्वास के साथ आगे बढ़ें। जहां आप आगे बढ़ना चाहते हैं वहां जरूर कामयाबी हासिल करेंगे। व्यावसायिक दृष्टिकोण से भी ये क्षेत्र आपके लिए फायदे का सौदा लेकर आया है। आज आपको कोई जानकार किसी मामले में लपेटना चाह सकता है तो उसको अपने पास ना फटकने दें और बिना वजह के किसी भी मामले में ना अटकें। सावधान रहें हर स्थिति से निपटने के लिए, तो कि सावधान रहेंगे तो चीज़ें आपके फेवर में रहेंगी। चलिए अब बात करते हैं हम 13 मई के बारे में। 13 मई का दिन आपके लिए कैसा है? तो यहाँ जो चंद्रमा की स्थिति है वो क्या करेगा, आपको थोड़ा सा भावुक कर सकता है। आज आप अपनी भावनाओं को व्यक्त करने का तरीका ढूंढ सकते हैं। अगर आप अपनी भावनाएं अच्छे से व्यक्त नहीं कर पाते हैं तो आज अपनी भावनाओं को व्यक्त कर पाएंगे, जिससे आपको शांति का अनुभव होगा, आराम मिलेगा। और रेड वाइन अगर आप आज पहनते हैं तो वो भी अच्छा रहेगा। शाम को साढ़े तीन बजे के बाद का समय आपके लिए अच्छा दिखाई दे रहा है, इस समय का उपयोग कर सकते हैं।
सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में अगर आप काम करते हैं तो आज का दिन कई सारे अवसर आपके लिए लेकर आया है, अवसरों से भरा दिन है। तो बहरहाल आप अपने काम से कम अपने काम से कम लेकिन सहयोगी से मिलने वाले सहयोग से ज़्यादा सफलता हासिल कर पाएंगे। इसलिए सभी को साथ लेकर चलें, काम पर फोकस करते चले तो आसानी रहेगी। भौतिक चीज़ों की ज़रूरत है तो आज कुछ खरीदारी भी कर सकते हैं आप, चीज़ों की खरीदारी करना अच्छा रहेगा। आप घर के लिए या खुद के लिए कुछ नई चीज़ें खरीद सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन इतनी खरीदारी ना करें कि आपके बजट पर भारी पड़ जाए। उस तरह की खरीदारी करें जो आपके बजट पर भारी ना पड़े। इसके अलावा आज कोई खास खबर भी मिलने का योग है। जो इस राशि के लॉ स्टूडेंट हैं, आज उनको अपनी पढ़ाई लिखाई में भी अच्छे रिजल्ट मिलने की संभावनाएं बनी हुई हैं। इस दिन आपको दूसरों की मदद करने का पूरा मौका मिलेगा, इससे आपको फायदा भी होगा और ज़्यादा मेहनत करने की भी आज ज़रूरत नहीं होगी। कम मेहनत में आज आपका काम चल जाएगा। जो रुकावटें आ रही थी काम में, वो रुकावटें भी दूर हो जाएंगी। एक चीज़ का ध्यान रखें, गुस्से में किसी से भी बात करने से आपको ज़रूर बचना है। आसपास के लोग आपकी कुछ बातों का विरोध कर सकते हैं, ऐसे में अपने आप पर थोड़ा सा संयम बनाकर रखना है। आर्थिक स्थिति अच्छी है, धैर्य और सही सोच से आपको आगे बढ़ना है तो आपकी हर एक समस्या दूर हो जाएगी। प्रेम संबंध के लिए अच्छा दिन है। नए प्रेम संबंध की शुरुआत होते होते रुक सकती है, तो किसी भी छोटी बात के कारण प्रेमी से लड़ाई हो सकती है, थोड़ा सा वहाँ ध्यान रखना है। बाकी आज का जो दिन है आपके रिश्तों को अच्छा भी कर सकता है और परिवार में धन आमदनी को भी आज बहुत ही शुभ रिजल्ट ये दिखा रहा है। आज के दिन एक उपाय करें, क्योंकि आज शनिवार का दिन है और ये बड़ा शनिवार है, ज्येष्ठ मास का शनिवार है, तो पीपल के पेड़ में आज जल जरूर चढ़ाएं, इससे आपकी हर एक समस्या दूर हो जाएगी। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।